मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने फतेहाबाद जिले को करोड़ों रुपए की सौगात दी है। मुख्यमंत्री ने फतेहाबाद रेस्ट हाउस में आयोजित कार्यक्रम में दर्जन भर परियोजनाओं का शिलान्यास और उद्घाटन किया, जिनमें फतेहाबाद के लिए तीन परियोजनाएं जो कि नहरी विभाग से संबंधित हैं, रतिया के लिए तीन परियोजनाएं जिनमें दो परियोजनाएं नहरी विभाग और परियोजनाओं में जलघर की है, जबकि छह परियोजनाएं टोहाना के लिए हैं। इन परियोजनाओं पर करीब छियालीस करोड़ रुपए की लागत आएगी। इसके साथ ही मुख्यमंत्री अपनी यात्रा के अगले पड़ाव के लिए रवाना हो गए। रेस्ट हाउस से निकलने के बाद मुख्यमंत्री का काफिला शहर के प्रसिद्ध दुर्गा मंदिर पहुंचा, जहां मंदिर पदाधिकारियों ने मुख्यमंत्री का स्वागत किया। आज जनाशीर्वाद यात्रा फतेहाबाद के गांव बोदीवाली से होते हुए सिरसा जिले में प्रवेश करेगी। बता दें कि जनाशीर्वाद यात्रा कल देर रात फतेहाबाद पहुंची थी।